इस रेसिपी के बिना तो होली का त्यौहार ही अधूरा होता है। तो ये वाली रेसिपी आजकल सभी के घरों में बन रही होगी। जनरली इन्हें बनाना तो आसान होता है, लेकिन गुजिया है ना कभी-कभी फट जाती है। तो आज मैं दो तरीके से गुजिया बनाऊंगी। इस तरह से आप बनाएंगे ना तो बिल्कुल परफेक्ट गुजिया बन करके तैयार होगी। हेलो एवरीवन, मैं Sona awesome food with Sona में आप सबका स्वागत करती हूँ। मेरी पूरी यूट्यूब फैमिली को मेरी तरफ से आप सभी को होली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। I hope all of you are doing well. तो यहाँ पर एक बड़ा सा परात ले लेंगे। आधा किलो मैंने मैदा ले ली है। तो आज मैं आपके साथ दो तरीके की रेसिपी बताऊंगी। जैसे होटल में बनाते हैं गुजिया उस तरीके से, अगर आपके पास सांचा नहीं है तो आप उस तरीके से भी बना सकते हो। और सांचे वाली गुजिया भी बताऊंगी जो बिल्कुल फटेंगी नहीं, बिल्कुल परफेक्ट बनेंगी। तो हमने यहाँ पर लगभग चार बड़े चम्मच घी ले लिया है। इसे हम मिक्स करेंगे। देखिए, आप जब भी मोयन लगाएं ना तो आप कोशिश करें कि घी से ही मोयन लगाएं। अगर आप ऑयल से मोयन लगाएंगे तो फिर आपको ऑयल गरम करके डालना होगा, कच्चा ऑयल बिल्कुल नहीं डालना है। देखिए, दो चुटकी करीब नमक डालेंगे और इसे दोनों पाम की मदद से रब करेंगे। इसमें गुठलियाँ बिल्कुल नहीं रहनी चाहिए। एक बार लड्डू बना करके देखेंगे, इस तरह से चिपकने लगेगा, तब मोयन एकदम परफेक्ट लग चुका है। चलिए हम इसका सख्त डो लगाते हैं। आपको बिल्कुल सख्त डो लगाना होगा, जैसे रोटी का डो लगाते हैं उस तरीके से नहीं लगाना है, थोड़ा सा हार्ड रहेगा इस तरीके से। इसे हम किसी गीले कपड़े से ढक कर रख देते हैं, खुला नहीं छोड़ेंगे, नहीं तो ये सूख जाएगा। तो हमने यहाँ पर एक पैन चढ़ाया हुआ है, इसमें लगभग दो चम्मच के करीब घी डालेंगे। और यहाँ पर मैंने वन बोल कोकोनट लिया है, इसे मैंने घर पे ही क्रश कर लिया था। थोड़ी सी चिरौंजी लेंगे, इसे हम fry करेंगे, लगभग बीस से तीस सेकंड तक ही fry करेंगे। देखिए, कोकोनट बहुत जल्दी fry हो जाता है, इससे ना ऑयल रिलीज होगा, जिससे कि इसमें टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। आप अपने मन चाहे ड्राई फ्रूट ऐड कर सकते हैं। देखिए, मैंने यहाँ पर लगभग आठ सौ ग्राम के आसपास खोआ लिया है, जिसे मावा भी कहते हैं। और ये जो मैंने fry किया था कोकोनट और चिरौंजी, इसे डाल देंगे। थोड़ी सी kishmish ऐड करेंगे, थोड़ी सी इलायची पाउडर फ्लेवर के लिए, और लगभग दो बड़े बोल पिसी हुई चीनी डालेंगे। देखिए, आप घर में भी पीस सकते हैं, बाहर से भी मंगा सकते हैं। मैंने इसे घर में ही पीसा हुआ था। चलिए हम यहाँ पर एक चम्मच मैदा लेंगे और थोड़ा सा पानी डालेंगे। यहाँ पर एक घोल बनाएंगे, इस घोल की अभी हमें ज़रूरत पड़ेगी। तो चलिए देखिए, हमने जो मिक्सर रखा हुआ था ये बिल्कुल टाइट है, गीला नहीं है, और मैंने घोल भी बना लिया है। अब हम अपना डो चेक करते हैं तो डो बिल्कुल उसी तरीके से है जैसे मैंने बनाकर रखा हुआ था। अगर आप खुला छोड़ देते ना तो फिर इसमें जो है वो पपड़ी बन जाती ऊपर, फिर उससे ना हमारी गुजिया फटने लगती। तो ये चीज़ आपको हमेशा ध्यान रखनी है।
चलिए हम इसे फिर से ढक देते हैं। बराबर साइज़ की लोई कट करके रख दी है। अब हम एक एक बेल कर तुरंत से गुजिया बनाएंगे। देखिए मैं आपसे दो तरीके से गुजिया शेयर करूंगी। तो आज की रेसिपी अगर आपको पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हों तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और साथ ही बेल आइकन ज़रूर दबा दिया करें ताकि जो भी आगे की रेसिपी आया करे आप तक पहुंच जाया करे। और अगर आप मेरे Facebook page पर देख रहे हैं तो मेरे पेज को फॉलो करना बिल्कुल नहीं भूलें। देखिए मैंने इसे इस तरीके से बेल लिया है और आप चारों तरफ जो मैंने मैदे का घोल लगाया था वो लगा देंगे ताकि ये बिल्कुल किनार में स्टिक हो जाए। इससे ना इसकी किनार बिल्कुल नहीं खुलती है, ना ही ये घंटे भर रखी रहेगी तब भी नहीं खुलेगी और इसे सेकते टाइम भी नहीं खुलेगी। तो इस तरीके से अगर आपके पास सांचा नहीं है तो आप किनार पहले दबा दीजिए और इस तरह से आप रोल करते जाएंगे जैसे कि हलवाई बनाते हैं ना, बिल्कुल उसी तरीके से। देखिए कितनी सुंदर लग रही है। मुझे तो इसी तरीके की गुजिया ज़्यादा पसंद होती है, मैं सांचे वाली कम पसंद करती हूँ। हाथ वाली ना आप मनचाही बड़े शेप की बना सकते हैं, जैसे हलवाई एकदम बड़ी बड़ी गुजिया बनाते हैं ना, बिल्कुल उसी तरीके से आप भी बना पाएंगे। देखिए मैं आपको एक और बना करके दिखा रही हूँ। तो आपको किनार में जो घोल बनाया है वो लगा सकते हैं, आप चाहें तो बिल्कुल पानी भी लगा सकते हैं। और इस तरह से इसे बिल्कुल दबाते हुए बनाते जाएंगे और ये परफेक्ट गुजिया बन करके तैयार हो रही है। अगर आपको सांचे में आसानी लगती हो तो फिर आप इस तरीके से इसमें भी किनार से ये वाला लिक्विड ज़रूर लगाएंगे ताकि अगर ये दस से पंद्रह मिनट तक रखी भी रहे तब भी इसका मुंह नहीं खुले। देखिए जैसे ही यह कढ़ाई में जाती है ना तो इसका मुंह खुल जाता है और सारा जो मटेरियल है वो बाहर आ जाता है। तो आपको ये वाला लेप ज़रूर लगाना है। इसे आप आधे एक घंटे तक रखे भी रहेंगे, ढेर सारी बनाने के बाद में सेकेंगे ना तो फिर ये बिल्कुल नहीं फटेंगी। देखिए आपको मीडियम टू हाई फ्लेम पर सेकना है, लो फ्लेम पर नहीं सेकना है, क्योंकि इसका जो ऊपर का परत होता है ना वो पतला ही रहता है तो बहुत फटाफट से सिक जाती है। ज़्यादा देर तक आपको ऑयल में सेकने की ज़रूरत नहीं है। देखिए ये पहले हम हाथ वाली जो बनाई हुई है वो सेक रही हूँ और ये बिल्कुल दो से ढाई मिनट में सेक चुकी हैं। देखिए बहुत ज़्यादा डार्क नहीं करेंगे, बिल्कुल अच्छे से सिक चुकी हैं। अब हमने जो सांचे में बनाई थी वो सेक रहे हैं। तो आज की रेसिपी आप सबको पसंद आ रही हो तो ये वाली इस तरीके से ज़रूर ट्राई करना। और आप कहाँ कहाँ से ये वीडियो देख रहे हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और आपको मेरी रेसिपी पसंद आती हो तो मेरे चैनल से जुड़े रहने के लिए चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। देखिए ढेर सारी गुजिया मैंने बना करके तैयार कर ली हैं और ये बिल्कुल मुलायम बनी हुई हैं। आप इसे दस से पंद्रह दिन कितने ही दिन रखे रहिए बिल्कुल उतनी ही मुलायम रहेंगी। तो इसके अलावा भी मैंने और भी मिठाई की रेसिपी शेयर की हुई है, वो भी आप देख सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए bye bye, take care, thanks for watching.